परिचय। अंश के माता-पिता उसे अपने साथ सर्कस दिखाने ले गए हैं। वह पहली बार सर्कस देखने आया है। उसने देखा कि सर्कस वालों के घर, उसके घर, उसके दोस्तों तथा रिश्तेदारों के घरों से बिल्कुल अलग प्रकार के हैं। वह अपने पिता से घरों के बारे में और अधिक बातें बताने को कहता है। बच्चों, इस अध्याय में आप घर निर्माण के विषय में जानेंगे। आओ सीखें। घर की आवश्यकताओं को पहचानना, कच्चे तथा पक्के घरों में अंतर करना, कारवां की व्याख्या करना, घर बनाने वाले लोगों के नाम जानना, घर की आवश्यकता। मनुष्य अपने परिवारों के साथ घरों में रहते हैं। एक घर हमें निम्न चीज़ों से बचाता है। गर्मी से, ठंड से, बारिश से, हवा से, जानवरों से और चोरों से। एक घर छत, दीवारों, फर्श, दरवाजों और खिड़कियों से मिलकर बना होता है। एक घर में कई कमरे जैसे ड्राइंग रूम यानी बैठक, डाइनिंग रूम यानी खाना खाने का कमरा, बेडरूम यानी सोने का कमरा, रसोई घर, बाथरूम यानी स्नान घर और स्टोर रूम यानी गोदाम होते हैं। इसमें अधिक स्थान होता है और ये हवादार भी होता है। इसमें पर्याप्त मात्रा में सूर्य का प्रकाश भी आता है। गुफाएँ। प्राचीन समय में मानव गुफाओं में रहता था। गुफाएँ बड़ी तथा पत्थरों के प्राकृतिक द्वार वाली होती हैं। मानव और जंतु इन्हीं द्वारों के द्वारा अंदर और बाहर आ जा सकते हैं। गुफाओं में अंधेरा होता है। ये पत्थरों वाले स्थानों पर पाई जाती हैं। आओ खेलें। उस चित्र पर क्लिक करें जो प्राचीन समय में मानव के रहने के स्थान को दर्शाता है। कच्चे घर। गांवों में घर मिट्टी तथा घास फूस से बनाए जाते हैं। ऐसे घरों को कच्चे घर कहते हैं। ये कमज़ोर होते हैं। ये भूकंप, तूफ़ान और बाढ़ में आसानी से तथा जल्दी टूट जाते हैं। कच्चे घर एक ही मंजिल के होते हैं। पक्के घर।
कस्बों तथा शहरों में घर ईंटों, सीमेंट तथा कंक्रीट से बनाए जाते हैं। ऐसे घरों को पक्के घर कहते हैं। ये मज़बूत होते हैं। ये भूकंप, तूफ़ान और बाढ़ में आसानी से तथा जल्दी नहीं टूटते हैं। पक्के घर एक मंजिल या बहुमंजिली हो सकते हैं। कुछ एक मंजिल वाले पक्के घर बहुत बड़े होते हैं। ये बंगले कहलाते हैं। फ्लैट्स। फ्लैट्स बहुमंजिला पक्के घर होते हैं। इन घरों में अनेक परिवार रहते हैं। फ्लैट्स बंगले से सस्ते होते हैं। कारवां। पहियों पर बने हुए घर कारवां कहलाते हैं। ये चलते फिरते घर होते हैं। लोग इन्हें रहने तथा घूमने फिरने में प्रयोग करते हैं। कारवां बड़े और छोटे हो सकते हैं। इनमें से कुछ में बहुत अधिक कमरे होते हैं। घर बनाने वाले लोग। बहुत सारे लोग मिलकर एक घर बनाते हैं। ये वास्तुकार यानी आर्किटेक्ट, इंजीनियर तथा मजदूर होते हैं। सबसे पहले एक वास्तुकार यानी आर्किटेक्ट घर का डिज़ाइन बनाता है। इंजीनियर घर बनाने के लिए आवश्यक सामान का सुझाव देता है। इसके बाद मजदूर ईंटों और सीमेंट का उपयोग करके घर का निर्माण करते हैं। आओ खेलें। बहुत सारे लोग मिलकर एक घर बनाते हैं। लोगों को सही क्रम में व्यवस्थित करने के लिए चित्रों की क्रमांक संख्या बताएँ। हमने क्या चर्चा की? घर हमें सर्दी, गर्मी, हवा, बारिश, जानवरों और चोरों से बचाता है। कच्चा घर कमज़ोर होता है तथा ये मिट्टी तथा घास फूस से बना होता है। पक्का घर मज़बूत होता है तथा ये ईंट तथा सीमेंट से बना होता है। बंगले एक मंजिल वाले पक्के घर होते हैं। फ्लैट्स बहुमंजिला पक्के घर होते हैं। गुफाएँ बड़ी होती हैं तथा ये पत्थरों की प्राकृतिक द्वार हैं। पहियों पर बने हुए घर कारवां कहलाते हैं। वास्तुकार यानी आर्किटेक्ट, इंजीनियर और मजदूर मिलकर घर बनाते हैं।